मेरे दीनी भाइयों, update 4 vision के urdu padhna sikhe में आपका इस्तकबाल है। आठवें सबक में हरकत वाले हर्फ के साथ जज्म वाले हर्फ को मिलाकर बताया गया था। आज 9वें सबक में अलग अलग हर्फ को अलिफ के साथ मिलाकर बताया जाएगा, जिसको इस तरह पढ़ेंगे। ये बे है, बे के ऊपर ज़बर है, ये जोड़ का निशान है, ये अलिफ है। इसको यूं पढ़ा जाएगा, बे ज़बर जोड़ अलिफ बराबर बा, जीम ज़बर जोड़ अलिफ बराबर जा, सीन जोड़ सीन ज़बर जोड़ अलिफ बराबर सा, स्वाद ज़बर जोड़ अलिफ बराबर सा, तो ज़बर जोड़ अलिफ बराबर ता, आइन ज़बर जोड़ अलिफ बराबर आ, काफ ज़बर जोड़ अलिफ बराबर का, काफ ज़बर जोड़ अलिफ बराबर का, गाफ ज़बर जोड़ अलिफ बराबर गा, लाम ज़बर जोड़ अलिफ बराबर ला, मीम ज़बर जोड़ अलिफ बराबर मा, नून ज़बर जोड़ अलिफ बराबर ना, हे ज़बर जोड़ अलिफ बराबर हा, ये ज़बर जोड़ अलिफ बराबर या, अलिफ ज़बर जोड़ मद बराबर आ। इस तरह से हिज्जे करके मुख्तलिफ हरूफ को अलिफ के साथ पढ़ेंगे। उसके बाद ये अगला वाला सबक जो आ रहा है, इसको हम हिज्जे भी पढ़ेंगे और रवां भी पढ़ेंगे। हिज्जे इस तरह पढ़ेंगे, वहां तो हरकत वाले हर्फ के साथ अलिफ को जोड़कर बताया गया है, मगर हिज्जे करने का तरीका इस तरह है, उसको इस तरह हिज्जे करके पढ़ेंगे। अलिफ मद ज़बर आ, बे अलिफ ज़बर बा, ते अलिफ ज़बर ता, पे अलिफ ज़बर पा, ते अलिफ ज़बर टा, ते अलिफ ज़बर ता, से अलिफ ज़बर सा, जीम अलिफ ज़बर जा, चे अलिफ ज़बर चा, हे अलिफ ज़बर हा, खे अलिफ ज़बर खा, दाल अलिफ ज़बर दा, दाल अलिफ ज़बर डा, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, रे अलिफ ज़बर रा, रे अलिफ ज़बर रा, जे अलिफ ज़बर ज़ा, सीन अलिफ ज़बर सा, शीन अलिफ ज़बर शा, स्वाद अलिफ ज़बर सा, ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा, तो अलिफ ज़बर ता, ज़ो अलिफ ज़बर ज़ा, आइन अलिफ ज़बर आ, गैन अलिफ ज़बर गा, फे अलिफ ज़बर फा, काफ अलिफ ज़बर का, काफ अलिफ ज़बर का, गाफ अलिफ ज़बर गा, लाम अलिफ ज़बर ला, मा मीम अलिफ ज़बर मा, नून अलिफ ज़बर ना, वाव अलिफ ज़बर वा, हे अलिफ ज़बर हा, ये अलिफ ज़बर या। इस तरह की पढ़ाई को हिज्जे करके पढ़ना कहते हैं। अब आइए हम रवा पढ़ते हैं। रवा इस तरह पढ़ा जाता है: आ, बा, ता, पा, टा, ता, सा, जा, चा, हा, खा, दा, डा, ज़ा, रा, ड़ा, ज़ा, सा, शा, सा, ज़ा, ता, ज़ा, आ, गा, फा, का, का, गा, ला, मा, ना, वा, हा, या। इस तरह पढ़ने को रवा पढ़ना कहते हैं। हिज्जे और रवा दोनों तरह से बार बार पढ़ के याद कर लें। बस आज का सबक खत्म करते हैं।